गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में विजयनगर साम्राज्य की सामाजिक व्यवस्था के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, हमने विजयनगर साम्राज्य के बारे में आपको पहले भी काफ़ी कुछ पढ़ाया है, तो वीडियोज को आप ध्यान से देखिएगा क्योंकि हम जो भी वीडियो बनाते हैं वो सारे के सारे एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। और यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें तथा वीडियोज को लाइक और शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स तक भी इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी पहुंच सके। ठीक है, तो देखिए पढ़ते हैं विजयनगर साम्राज्य की सामाजिक व्यवस्था। विजयनगर साम्राज्य में सामाजिक व्यवस्था सैद्धांतिक रूप से शास्त्रीय परंपराओं पर आधारित थी। यह भारतीय इतिहास का अंतिम साम्राज्य था जो वर्णाश्रम व्यवस्था पर आधारित सुरक्षित और संबंधित करना अपना कर्तव्य संबंध समझता था। सम्राट समाज के सभी वर्गों की रक्षा करना अपना कर्तव्य समझते थे। चारों वर्णों में ब्राह्मण सर्व प्रमुख थे, परंतु वर्णाश्रम व्यवस्था के दूसरे अंग क्षत्रियों के संबंध में कोई जानकारी प्राप्त नहीं होती। ब्राह्मणों को अनेक विशेषाधिकार प्राप्त थे, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण विशेषाधिकार ये था कि उन्हें मृत्युदंड नहीं दिया जा सकता था। विजयनगर की सेना एवं शासन व्यवस्था में उन्हें ऊंचे पद प्राप्त थे। मध्य वर्गों में सेठी या चेट्टी नामक एक बहुत बड़ा समूह था। इनकी अनेक शाखाएं या उपशाखाएं थी। इनका विजयनगर युग में बहुत प्रभाव था। अधिकांश व्यापार इन्हीं के हाथों में था। चेट्टी बहुत अच्छे लिपिक एवं कार्यों में दक्ष थे। चेटियों के ही समतुल्य व्यापार करने वाले तथा दस्तकार वर्ग के लोगों को वीर पांचाल कहा जाता था। कैकोलार अर्थात जुलाहे, कंबलतर अर्थात चपरासी तथा शस्त्रवाहन, नाई और आंध्र क्षेत्र में रेड्डी कुछ महत्वपूर्ण समुदायों में माने जाते थे। इस काल में उत्तर भारत से बहुत बड़ी संख्या में लोग दक्षिण में आकर बस गए थे। इन्हें बड़वा कहा जाता था। इन उत्तर भारतीय नवागंतुकों ने पुराने दक्षिणवासियों के व्यापार को हथिया लिया। इस काल की सामाजिक स्थिति की दूसरी महत्वपूर्ण विशेषता यह है कि नीची जाति के कुछ वर्गों ने ऊंची जाति के लोगों के विशेषाधिकारों को हड़प लिया। इसने नए सामाजिक तनाव को जन्म दिया। जिन निचली जातियों को उच्च जातियों के विशेषाधिकार प्रदान किए गए वे सत शूद्र या अच्छे शूद्र कहलाए थे। इसी प्रकार का संघर्ष वेलंगे अर्थात दक्षिण वर्गीय, इडंगे अर्थात वाम वर्गीय नामक दो औद्योगिक वर्गों के बीच हुआ। इस काल में कुछ सांप्रदायिक तनाव विशेषतः जैन एवं वैष्णव संप्रदायों के मध्य का भी उदय हुआ। छोटे सामाजिक समूहों में लोहार, स्वर्णकार, पीतल पीतल का काम करने वाले बढ़ई, मूर्तिकार और जुलाहे आदि प्रमुख समुदाय थे। जुलाहों का मंदिर के प्रशासन एवं स्थानीय करों के आरोपण में बहुत बड़ा योगदान था। ठीक है, अगला देखिएगा दास प्रथा। विजयनगर में दास प्रथा प्रचलित थी। विदेशी यात्रियों के विवरण और समकालीन अभिलेख पुरुष एवं महिला दासों का उल्लेख करते हैं। मनुष्यों के क्रय विक्रय को बेसवाग कहा जाता था। निकोली कोंटी ने लिखा है कि विजयनगर साम्राज्य में विशाल संख्या में दास हैं। जो कर्जदार अपना ऋण अदा नहीं कर पाते हैं, उन्हें सर्वत्र ऋणदाता द्वारा अपनी संपत्ति बना लिया जाता है। अगला देखिएगा स्त्रियों की स्थिति। विजयनगर युगीन समाज में स्त्रियों की बड़ी सम्मानजनक स्थिति थी। कुछ स्त्रियाँ महान विदुषियाँ और प्रसिद्ध साहित्यकार थी। संगीत और नृत्य उनकी शिक्षा के प्रमुख अंग थे। स्त्रियाँ मलयोद्धा, ज्योतिषी, भविष्यवक्ता, अंगरक्षिकाएं, सुरक्षाकर्मी, लेखाधिकारी, लिपिक एवं संगीतकार होती थी तथा यहाँ तक कि वे युद्ध क्षेत्र में भी जाती थी। संपूर्ण भारतीय इतिहास में विजयनगर साम्राज्य एकमात्र साम्राज्य था जिसने विशाल संख्या में स्त्रियों को विभिन्न राजकीय पदों पर नियुक्त किया। कन्यादान को आदर्श विवाह माना जाता था। राज परिवार एवं सामंतों के अतिरिक्त अन्य वर्गों में एक पत्नीत्व की प्रथा थी। मंदिरों में देव पूजा के लिए रहने वाली स्त्रियों की देवदासी कहा जाता था। इन्हें आजीविका के लिए या तो भूमि दे दी जाती थी अथवा नियमित वेतन दिया जाता था। विजयनगर के सामाजिक जीवन में गणिकाओं का महत्वपूर्ण स्थान था। समकालीन साहित्य में चारों वर्णों के साथ इन गणिकाओं का भी उल्लेख है और ये गणिकाएँ दो वर्गों में विभाजित थी। एक तो वे गणिकाएँ जो मंदिरों से संबंध थी तथा दूसरी वे गणिकाएँ जो स्वतंत्र जीवन यापन करती थी। इस वर्ग की स्त्रियाँ पर्याप्त रूप से शिक्षित होती थी। इन गणिकाओं का समाज में सम्मान की दृष्टि से इन गणिकाओं को समाज में सम्मान की दृष्टि से देखा जाता था। सार्वजनिक उत्सवों पर समस्त गणिकाएँ अनिवार्यतः उत्सव में भाग लेती थी। समाज में पर्दा प्रथा प्रचलित थी। इस काल में विधवाओं का जीवन बहुत हेय और अपमानजनक माना जाता था। अगला आता है सती प्रथा। विजयनगर साम्राज्य में सती प्रथा को सहगमन अर्थात मृत पति के साथ महाप्रयाण कहा जाता था। तेरह सौ चौवन ईस्वी में विजयनगर के एक अभिलेख में मालागोडा नामक महिला का अपने पति की मृत्यु के बाद सती या सहगमन करके स्वर्गारोहण का उल्लेख है। इस काल में स्त्रियों द्वारा अपने पति की मृत्यु के बाद सती होना मुक्ति का प्रतीक माना जाता था, परंतु सती प्रथा स्वैच्छिक होती थी।
Barbosa, Nunez, Caesar Frederick, Pietro della Valle और अन्य विदेशी यात्रियों ने इसको प्रथा अर्थात सती प्रथा का आँखों देखा वर्णन किया है। डुआर्ट बारबोसा ने लिखा है कि यह प्रथा लिंगायतों, चेटियों और ब्राह्मणों में प्रचलित नहीं थी। लिंगायत संप्रदाय की विधवाओं को जीवित दफना दिया जाता था। राज्य व्यवहारिक रूप से सती प्रथा का प्रश्रय नहीं होता, नहीं देता था। सती प्रथा को मानने वाली स्त्रियों की स्मृति में सती स्मारक सती कल या महासतीकल अथवा महासती गुल स्थापित किए जाते थे। अगला आता है वस्त्राभूषण। सामान्य वर्ग के पुरुष धोती और सफेद सूती रेशमी कमीज पहनते थे। कंधे पर दुपट्टा डालने का भी प्रचलन था। जाति एवं व्यावसायिक आधार पर परिधानों में बड़ी विषमता थी। राज परिवार के पुरुष एवं स्त्रियाँ दोनों कीमती एवं जरीदार कपड़े पहनते थे। राज परिवार की स्त्रियाँ अर्थात एक प्रकार का पेटीकोट दुपट्टा जो होता था और चोली पहनती थी। युद्ध में वीरता दिखाने वाले पुरुषों के लिए गण पेद्र नामक पैर में धारण करने वाले कड़े को सम्मान का प्रतीक माना जाता था। प्रारंभ में इसे युद्ध में वीरता का प्रतीक माना जाता था, परंतु बाद में इसे सम्मान का प्रतीक माना जाने लगा। शिक्षा और मनोरंजन। विजयनगर नरेशों ने चोलों और पल्लवों की भांति अपनी प्रजा की शिक्षा के लिए विद्यालयों एवं महाविद्यालयों की स्थापना नहीं की, फिर भी उन्होंने अप्रत्यक्ष रूप से शिक्षा को प्रोत्साहन दिया। उन्होंने मठों और असंख्य अग्रहारों की स्थापना करके शिक्षा और ज्ञान को प्रोत्साहन दिया। मंदिर, मठ और अग्रहार विद्या के केंद्र थे। प्रत्येक अग्रहार में ज्ञान की किसी विशेष शाखा में पारंगत ब्राह्मण होते थे। अग्रहारों में मुख्यतः वेदों की शिक्षा दी जाती थी। इतिहास, काव्य, नाटक और आयुर्वेद तथा शास्त्र एवं पुराण अध्ययन के लोकप्रिय विषय थे। समकालीन वैष्णव संतों ने उदारवादी शिक्षा के विस्तार में महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वाह किया। तुलुव वंश ने भी विद्या एवं ज्ञान को पर्याप्त प्रश्रय दिया। मनोरंजन के क्षेत्र में नाटक और यक्ष ज्ञान, जिसमें मंच पर संगीत एवं वाद्यों द्वारा अभिनय किया जाता था, इस काल में बहुत लोकप्रिय थे। बोमलाट एक छाया नाटक था जिसका आयोजन मंडपों में किया जाता था। शतरंज एवं पासा, ये खेल बहुत लोकप्रिय थे। कृष्णदेवराय स्वयं बड़े शतरंज प्रेमी थे। ठीक है, तो देखिएगा स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हमने विजयनगर साम्राज्य।